सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की अपडेट तुरंत पाने के लिए दबाइए बेल आइकन। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे VWAP के विषय में। VWAP मतलब कि volume weighted average price. VWAP indicators का ही एक रूप है। दोस्तों, VWAP technical analysis के लिए उपयोग में आने वाला एक बहुत ही महत्वपूर्ण और लोकप्रिय indicator है। दोस्तों, जो लोग intraday trading करते हैं या जो लोग intraday trading करना चाहते हैं, यह indicator उन्हीं लोगों के लिए बना है। VWAP का उपयोग सिर्फ और सिर्फ intraday trading के लिए ही किया जा सकता है, या आप यह भी समझ सकते हैं कि यह indicator सिर्फ intraday trading के लिए ही है। VWAP indicator का उपयोग आप हर तरह के बाजार में कर सकते हैं, चाहे आप शेयर बाजार में काम करें या फ्यूचर बाजार में, चाहे आप कमोडिटी बाजार में काम करें या फॉरेक्स बाजार में, यह हर एक बाजार में अच्छी तरह से काम करता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि VWAP क्या होता है, VWAP कैसे काम करता है और हम VWAP की मदद से बाजार में कैसे खरीदी और बिकवाली कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि VWAP क्या होता है। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, VWAP का मतलब होता है Volume Weighted Average Price, और आपको इसके नाम से ही यह पता चल रहा होगा कि यह वॉल्यूम और कैंडल के Average Price पर आधारित indicator है। दोस्तों, VWAP आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अब आप में से कुछ लोग शायद यह सोच रहे होंगे कि यह तो सुपर ट्रेंड या मूविंग एवरेज के जैसा दिखाई दे रहा है। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि VWAP का कैलकुलेशन सुपर ट्रेंड और मूविंग एवरेज से काफ़ी अलग होता है और VWAP का उपयोग केवल और केवल intraday trading के लिए ही किया जा सकता है। दोस्तों, VWAP का कैलकुलेशन फॉर्मूला क्या है और यह कैसे काम करता है, इसके विषय में हमें जानने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि आजकल हर एक indicator का कैलकुलेशन हमारे ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर में ऑटोमेटिक ही हो जाता है। हमें केवल यह पता होना चाहिए कि indicator का सही एक्यूरेसी के साथ कैसे उपयोग किया जाता है। अब आखिरी सवाल यह है कि VWAP के लिए कौन सी सेटिंग बेस्ट रहेगी। दोस्तों, VWAP indicator के लिए सेटिंग का कोई इशू ही नहीं है, क्योंकि इसमें सेटिंग का कोई उपयोग ही नहीं है। यहाँ हर एक कैंडल के साथ कैलकुलेशन ऑटोमेटिक ही होता रहता है। तो चलिए अब हम समझते हैं कि VWAP indicator कैसे काम करता है। VWAP indicator के काम करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। VWAP indicator आपको चार्ट में ऐसे दिखाई देता है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इसमें एक सिंगल बैंड होता है, जो कि प्राइस के ऊपर नीचे जाकर हमें खरीदी और बिकवाली करने का संकेत देता है और कई ट्रेडर भी इसका ऐसे ही उपयोग करते हैं। लेकिन इस प्रकार से खरीदी और बिकवाली करने से हमें विहिप्सों का सामना करना पड़ सकता है, जिससे कई बार हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। तो इस प्रकार के विहिप्सों में हम ना फंसे और हमारा स्टॉप लॉस हिट ना हो, इसके लिए हमें कंफर्मेशन का आधार रखना चाहिए, जिससे कि हम छोटे मोटे नुकसान से बच सकें। तो यहाँ पर मैं आपको पहले एक बार डिटेल में समझा देता हूँ कि VWAP कैसे काम करता है। जब प्राइस VWAP के बैंड को क्रॉसओवर करके उसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो हमें यह संकेत मिलता है कि हमें बाजार में खरीदी करना चाहिए, अब तेजी की शुरुआत होने वाली है। इसे बुलिश क्रॉसओवर कहते हैं। इसके विपरीत जब प्राइस VWAP के बैंड को क्रॉसओवर करके उसके नीचे क्लोजिंग दे देता है तो हमें यह संकेत मिलता है कि हमें बाजार में बिकवाली करना चाहिए, अब मंदी की शुरुआत होने वाली है। इसे बेरिश क्रॉसओवर कहते हैं। VWAP का उपयोग करने में टाइम फ्रेम का बहुत अधिक महत्व है। VWAP का उपयोग केवल और केवल intraday trading में ही किया जा सकता है, इसलिए इसका उपयोग आप इंट्राडे में 5 मिनट, 10 मिनट और 15 मिनट की टाइम फ्रेम में कीजिए, जिससे कि आपको VWAP से अच्छे रिजल्ट मिल सके। तो अब आपको समझ में आ ही गया होगा कि VWAP कैसे काम करता है। तो चलिए अब हम समझते हैं कि VWAP indicator के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि अगर आपने अभी तक रिस्क रिवार्ड रेशियो और Stop Loss Theory का वीडियो नहीं देखा है तो आप इन दोनों वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि VWAP के साथ खरीदी और बिकवाली करने में रिस्क रिवार्ड रेशियो और Stop Loss Theory का महत्वपूर्ण उपयोग है। इन दोनों वीडियो की लिंक मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, आप वहां जाकर यह दोनों वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले समझते हैं कि VWAP indicator के साथ हम खरीदी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों चार्ट में हम देखते हैं कि VWAP का बुलिश क्रॉसओवर हो रहा है। अब हमें इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में VWAP का बुलिश क्रॉसओवर हो रहा है उसके बाद वाली जो भी कैंडल बुलिश क्रॉसओवर देने वाली कैंडल के हाई के ऊपर जाकर क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदारी करना है। इस प्रकार से कंफर्मेशन का आधार रखने से हम विहिप्सों की संभावना से बच सकते हैं। इसके बाद जिस कैंडल में VWAP का बुलिश क्रॉसओवर हुआ है उसी कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके खरीदी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के 2% के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस 2% के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। VWAP के साथ प्रॉफिट बुक करने के दो तरीके हैं, दोनों ही तरीके बेस्ट हैं, आप जिसका चाहें उसका उपयोग कर सकते हैं। पहला तरीका यह है कि जब VWAP bearish crossover दे दे तो उसके बाद आपको प्रॉफिट बुक करना है। और दूसरा तरीका यह है कि आप रिस्क रिवार्ड रेशियो के एक अनुपात तीन का टारगेट रख सकते हैं और अगर इससे पहले ही आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो आप इसे ही अपना प्रॉफिट बुक समझें। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम VWAP के बुलिश क्रॉसओवर के साथ खरीदी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम समझते हैं कि VWAP indicator के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि VWAP का बेरिश क्रॉसओवर हो रहा है। अब हमें इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में VWAP का बेरिश क्रॉसओवर हो रहा है उसके बाद जो भी कैंडल बेरिश क्रॉसओवर देने वाली कैंडल के लो के नीचे जाकर क्लोजिंग दे दे, उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है। इस प्रकार से कंफर्मेशन का आधार रखने से हम विहिप्सों की संभावनाओं से बच सकते हैं। इसके बाद जिस कैंडल में VWAP का बेरिश क्रॉसओवर हुआ है उसी कैंडल के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके बिकवाली करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। तो VWAP के साथ प्रॉफिट बुक करने के दो तरीके हैं और दोनों ही तरीके बेस्ट हैं, आप जिसका चाहें उसका उपयोग कर सकते हैं। पहला तरीका यह है कि जब VWAP bullish crossover दे दे तो उसके बाद आपको प्रॉफिट बुक करना है। और दूसरा तरीका यह है कि आप रिस्क रिवार्ड रेशो के एक अनुपात तीन का टारगेट रख सकते हैं और अगर इससे पहले ही आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो आप इसे ही अपना प्रॉफिट बुक समझें। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप VWAP के बेरिश क्रॉसओवर के साथ बिकवाली कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चार्ट में VWAP indicator को समझ लेते हैं कि VWAP indicator के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाइए और चार्ट को खोल लीजिए। उसके बाद आपको इंट्राडे में जिस भी टाइम फ्रेम में काम करना है आप उस टाइम फ्रेम को लगा लीजिए, जैसे कि पाँच मिनट, दस मिनट या फिर पंद्रह मिनट। इसके विषय में हम पहले चर्चा कर चुके हैं। अब इसके बाद आप इंडिकेटर्स में जाकर VWAP indicator को चार्ट में लगा लीजिए। VWAP indicator आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि VWAP indicator में कोई सेटिंग का इशू है ही नहीं, तो मैं यहाँ पर VWAP के ऊपर डबल क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पर सेटिंग के लिए सिर्फ और सिर्फ VWAP की लाइन की जो थिकनेस है उसे हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इस लाइन को थोड़ा सा मोटा कर देता हूँ, जिससे कि आपको VWAP indicator की लाइन अच्छी तरह से दिखाई दे सके। अब सबसे पहले हम यह समझते हैं कि VWAP indicator के साथ हम खरीदारी कैसे कर सकते हैं। तो VWAP के साथ खरीदारी करने के लिए आपको सबसे पहले यह देखना है कि जब भी कोई कैंडल VWAP के साथ बुलिश क्रॉसओवर कर रही हो, उसके बाद कोई कैंडल बुलिश क्रॉसओवर देने वाली कैंडल के हाई के ऊपर क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदारी करनी है। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि ये वाली कैंडल VWAP के ऊपर बुलिश क्रॉसओवर दे रही है और इसके बाद दूसरी ही कैंडल क्रॉसओवर देने वाली कैंडल के हाई के ऊपर क्लोजिंग दे रही है। इसका मतलब ये है कि हमें इसके बाद वाली कैंडल यानी कि इस कैंडल में खरीदारी करनी है और खरीदारी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल ने VWAP लाइन के ऊपर क्लोजिंग दी है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। मतलब कि हमें इस कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके खरीदारी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशियो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। तो यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने की मैंने आपको दो कंडीशन बताई थी। पहली कंडीशन ये है कि जब कोई कैंडल बेरिश क्रॉसओवर दे दे तो उसके बाद हमें प्रॉफिट बुक करना है। तो आप यहाँ पर देखिए कि ये वाली कैंडल बेरिश क्रॉसओवर दे रही है, मतलब कि हमें इस वाली कैंडल में प्रॉफिट बुक करना है। इसके बाद दूसरी कंडीशन ये है कि हमें रिस्क रिवॉर्ड रेशो के एक अनुपात तीन का टारगेट रखना है। मतलब कि हमारा स्टॉप लॉस अगर पाँच रुपए का है तो हमारा टारगेट पंद्रह रुपए का होना चाहिए ऊपर की ओर। तो रिस्क रिवार्ड रेशो के एक अनुपात तीन के नियम के अनुसार हमारा प्रॉफिट यहाँ पर बुक होगा। और अगर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करेंगे तो आपकी प्रॉफिट बुकिंग इसी जगह पर हो जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार से VWAP के बुलिश क्रॉसओवर के साथ हम खरीदारी कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं यहाँ पर आपको एक और बात बता दूं कि हम यहाँ पर कंफर्मेशन का आधार रख रहे हैं जिससे कि हमारी एक्यूरेसी अच्छी हो जाए, लेकिन इसके बाद भी VWAP के साथ फेल्यूअर्स तो आते ही हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि VWAP काम नहीं करता है, VWAP काम करता है, लेकिन हर एक टेक्निकल कहीं ना कहीं जाकर फेल तो जरूर होगा। तो इसमें कभी कभार आपके स्टॉप लॉस भी हिट होंगे, लेकिन कभी कभार अगर आपका स्टॉप लॉस भी हिट हुआ तो भी आपको बहुत छोटा सा नुकसान होगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अब हम समझते हैं कि VWAP indicator के बेरिश क्रॉसओवर के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। तो बेरिश क्रॉसओवर के साथ बिकवाली करने के लिए सबसे पहले हमें यह देखना है कि जब भी कोई कैंडल VWAP के साथ बेरिश क्रॉसओवर बना रही हो, उसके बाद अगर कोई कैंडल बेरिश क्रॉसओवर देने वाली कैंडल के लो के नीचे जाकर बंद हो जाए तो हमें उसके बाद वाली कैंडल में बिकवाली करनी है। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि ये वाली कैंडल VWAP indicator के साथ बेरिश क्रॉसओवर कर रही है और इसके बाद इसके बाद वाली कैंडल ही इसके लो के नीचे बंद हो रही है। इसके बाद हमें इस वाली कैंडल में बिकवाली करना है और बिकवाली करने के तुरंत बाद जिस कैंडल ने VWAP के साथ बेरिश क्रॉसओवर किया है उसके हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है, मतलब कि हमें इस कैंडल के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले हमें एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके बिकवाली करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी हमें ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो हमें यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद हमें ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। तो प्रॉफिट बुक करने के लिए यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन ये है कि जब VWAP का बुलिश क्रॉसओवर हो जाए तो हमें प्रॉफिट बुक करना है। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि इस जगह पर VWAP का बुलिश क्रॉसओवर हो रहा है, मतलब कि हमें यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना है। अगर हम यहाँ पर प्रॉफिट बुक करेंगे तो हमें कोई प्रॉफिट ही नहीं होगा। तो इसके बाद हमारे पास दूसरा ऑप्शन है कि हम रिस्क रिवार्ड रेशो के एक अनुपात तीन का टारगेट रखें। तो अगर हम एक अनुपात तीन का टारगेट रखेंगे तो इस कैंडल के लोवेस्ट भाग में हमारा प्रॉफिट बुक हो जाएगा। और अगर आप इस प्रकार भी प्रॉफिट बुक नहीं करेंगे और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के हिट होने का इंतजार करेंगे तो आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इसी जगह पर हिट होगा, तो यहाँ पर भी हमें कोई प्रॉफिट नहीं होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हम VWAP के बेरिश क्रॉसओवर के साथ बिकवाली कर सकते हैं। तो दोस्तों यह थी VWAP के विषय में संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।